हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके साथ आशा वर्कर भर्ती का जो रिज़ल्ट है 780 पदों पर वो कब निकलेगा, आपको पता है कि जैसा कि हाई कोर्ट से जो है ये भर्ती क्लियर होने के बाद अब जो है राज्य सरकार के पास ये जो है इसका रिज़ल्ट का मामला जा चुका है, तो कब जो है इसका रिज़ल्ट आ सकता है, आज हमें इसके रिगार्डिंग कुछ जानकारी प्राप्त हुई है। तो काफ़ी लंबा समय इस भर्ती को हो चुका है, लगभग डेढ़ से दो साल पहले जब इसमें केस हुआ था तो 2022 22 के एंड एंड में समझ सकते हैं लगभग इसमें डेढ़ साल से ज़्यादा टाइम हो चुका है। अब लग अब लगभग जो है ये अंतिम स्टेज पर आपका जो है ये रिज़ल्ट है और जो है कभी भी जो है इसका रिज़ल्ट निकाला जा सकता है। लेकिन आज जो हमें इसके रिज़ल्ट के रिगार्डिंग हमने पता किया था तो हमें वहाँ से पता लगा है कि जो इसका रिज़ल्ट है आपके 10 जो जुलाई है उसके बाद डिक्लेयर किया जा सकता है। 10 जुलाई के बाद पहले जो है जितने भी आपके डिस्ट्रिक्ट रहते हैं वहाँ के जो हेड रहते हैं जैसे कि चीफ मेडिकल ऑफिसर्स, वहाँ पर ये जो है स्टेट शिमला की ओर से लेटर आएगा और वहाँ उनसे जो है परमिशन आएगी कि आप रिज़ल्ट डिक्लेयर कर सकते हैं। तो 10 के बाद जैसे ही आपको पता है कि हिमाचल के कुछ क्षेत्रों में अभी चुनाव चल रहे हैं जिसमें कि तीन जो विधानसभा क्षेत्र है उस वजह से शायद ये रिज़ल्ट अभी रोक कर रखा गया हो। लेकिन आज हमें जो है सूचना मिली है कि 10 तारीख के बाद जो है कभी भी इसका रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है, क्योंकि जो इसका रिज़ल्ट है ऑलमोस्ट सभी डिस्ट्रिक्ट्स में जो है तैयार है। जैसे ही जो है शिमला से परमिशन आती है ये रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो 10 के बाद जैसे ही 10 के बाद वोटिंग हो जाती है तो 10-11 को जो है ये आपको नोटिफिकेशन हमें देखने को मिल सकती है। जैसे ही नोटिफिकेशन आती है मैं आपके साथ वो भी शेयर कर दूंगा। और जैसे ही रिज़ल्ट निकालने को लेकर हेडक्वार्टर से जो है नोटिस आपके चीफ मेडिकल ऑफिसर में आता है, वहाँ से जो है आपका रिज़ल्ट रिलीज़ किया जाएगा। और आपको पता है कि जब परमिशन जो है हेडक्वार्टर से आती है तो पहले वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जा-, जाती है और डिस्ट्रिक्ट लेवल के बाद वो बीएमओ ऑफिस को जो है नोटिफिकेशन जाएगी। उसके बाद जो है ये रिज़ल्ट जो है आपके बीएमओ ऑफिस से या सीएमओ ऑफिस से डिक्लेयर किया जाएगा। तो बहुत जल्द जो है इस भर्ती के रिगार्डिंग आपको अब जो है रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है और बहुत जल्द आपकी लगभग नेक्स्ट मंथ तक आपकी ज्वाइनिंग भी इसमें देखने को मिल सकती है। तो ये अपडेट मैं आज आपके लिए लेकर आ गया था। मुझे पिछले कई दिनों से जो है इस रिगार्डिंग कमेंट आ रहे थे कि आशा वर्कर भर्ती का रिजल्ट कब आएगा। आ, मुझसे काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका था, तो इसीलिए मैंने सोचा कि आपको एक इसकी जानकारी दी जाए। मैंने आज ही जो है शिमला में ये पता किया है कि कब तक इसका जो रिज़ल्ट है, जो स्टेट हेडक्वार्टर जो शिमला में है वहाँ पर जो स्टेट आशा कोऑर्डिनेटर जो वहाँ पर बैठते हैं वहाँ से मैंने ये पता किया है। उन्होंने कहा है कि फ़ाइल बिल्कुल रेडी रखी गई है, जैसे ही जो है 10 तारीख के बाद इसकी परमिशन मिल जाएगी रिज़ल्ट के रिगार्डिंग। तो आपका इंतज़ार जो है अब ख़त्म होने वाला है। जैसे इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट आती है तो इस चैनल पर आपको इसके बारे में अपडेट करवा दिया जाएगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।